तो हलो बच्चों कैसे हैं आप सब लोग स्वाग अठीक बद फिर से आप सभी लोगों का अच्छे वंसंपूर्ण सिख्छा देने के एक मात्रिस्थान अभिप्सा एजुकेशन फॉर एक्सिलेंट की इस ओनलन क्लासेश पर तो बच्चों जैसे कि आप सभी लोगों को करें हैं अपने एक्जाम से लिस मिशन 2023 के बारे में और लाश्टर क्लास में बच्चों हमने अपना अध्यात तेरा जो की था हमारा जियामिती रचनाएं इसको कंप्लिट कर लिये थे यानि कि हमने एकाई 5 को कंप्लिट कर लिया है एकाई 5 से हमें साब 12 नंबर के लिए आज की इस क्लास को में स्टार्ट करते हैं देख लिए तो बच्चों को हमारे मिशन चार रहा है उसका नाम क्या है 36 बोड़ परिक्षा मिशन 2023 जहां पर मैं टकेस्वर साहूं आप सभी बच्चों को अच्छा 10 वी विशागड़ित को पढ़ाता हूं और आज का जो हमारा सुरह से टॉपिक होने वाला बच्चों उसका नाम है अध्याय 14 गड़िती कथनों की जाच और यह होने वाला भागिक देखे अध्याय जो 14 है वह आपके इकाई 6 के अंतरगत आता है और इकाई 6 में केवल और केवल आपको एक ही अध्याय पढ़ने की मिलता है अध्याय बोलत या फिर इकाई का नाम बॉल दो दोड़ो एक ही होने वाला है गड़िती कथनों की जाच आज वह रूफा रवाले पार्ट वन पार्ट वन मैं आपको एक नंबर वाले कुश्चन के बारे में बताने वाला हो जितने भी टाइप स्के को सबन सकते थे आज मैं इसको कर तो तो टोटल में आपको च्छाह मोश्ट इंपॉर्टिंग को संद्री क्लास और थर्ड क्लास में पढ़ाने वाला बिल्कुल देखे बच्छों जैसे कि मैंने आपको इस च्टेजी वाले क्लास से बताकर रखा है कि इस अध्याय से हमेशा आपको दो कोश्चन पुछ जाता है एक जो प्रस्ट ने रहता ही वापका आप सींपॉर्टिंगं कोश्चन पर बात करने वाले हम रागए इस इस अध्याया하다 कोई भी फॉर्मूला वगर कुछ भी नहीं आता ए कुछ बेसिक-बेसिक से होता है उसको हम सवालों पर ही देख लेंगे तो बढ़ना चाहेंगे अपने question की वर और ये रहा आपका question जो आपके screen पर आचुका है एक number के लिए पूछे जाने के chances बनते आजाओ चलिए अब इन प्रस्थनों को हम सर एंसर कैसे दें देखो यहां पर यह objective type का question नहीं है क्या कुछ लिए गया है वो सत्य या फिर असत्य बिल्कुछ से बता देंगे देखो तो पहाया नंबर के जो प्रस्थनों क्या बोला गया है कि वर्गमुल दो जो है एक परिमे संख्या होती है तो बच्चों याद कीजिए आपने कक्छा नवी में जो आपका अध्याद दो आता है वास्तविक संख् वहाँ पर आप लोगों ने पढ़कर आया हुआ कि सार वर्गमुल जो दो होती है वोटोना आपका अपरीमे संक्या होती है क्या होती बच्चों अपरीमे historians क्या है तो यह दिया गये कथन पूरणता क्या बच्चों असत्य आपके इमे अति व्रिमेस संख्या होती बिल्कु सभी समसंख्या दो से भाग जा नहीं होती है और समसंख्या होती है जो दो से भाग जा पुर्णता भाग जा उसी को तो हम समसंख्या कहते हैं तो यहां पर उल्टे कुछ लिगा है सभी समसंख्या दो से भाग नहीं होती है अगर वो दो से भाग नहीं जा रही है तो वो समसं यह तो बिलकुल वह भाग जाने वाली है, क्योंकि समसंख्या की डेfinition क्या आती है ऐसी और जो दो से पुर्णत्ह भाग चली जाए, वह क्या कलाती है? समसंख्या कलाती है तो दिया गए कफन पुर्णत्ह असत्य है क्या बच्छो असत्य है बिल्कु चिपका असत्या, चिपका दो, असत्या, ठीक है सर, यहां तक कि कानी में समझ में आ चुकी है, कि यहां क्थन क्या है, असत्या, चलिए, अब बढ़ते हैं, नेक्ष्ट कोश्चन के वर बिल्कु टाइमेश निकर रहेंगे, और यह रहा है, अगला कुश्चन आपक उसको जोड़ कर देख सकते हो, चलो, मैं कोई सभी दो समसंख्या लेकर देख रहा हूँ, चलो, मैंने दो लिया, और मैंने लिया चार, दोनों को जोड़ा तो मुझे मिल गया, सर, चार बी समसंख्या, दोनों को जोड़ दिया, तो मुझे जो 6 मिला है, वो भी समसंख्या, और कुछ एक्जामपल देख लेते हैं, देखो, चलो, मैंने 10 लिया और 12 लिया, ठीक है, दोनों को जोड़ देंगे, तो मुझे मिल चुका सर 22, 10 समसंख्या, 12 भी समसंख्या है, जो दोनों को जोडने के बाद, रिजल्ट मिला है, 22, ये भी क्या है, समसंख्या है, तो पुछा गया है, पुछा गया है, 266 में पुछा गया था, बिल्कुल, आने के चांसेद बनते हैं, मैं मोश्ट इंपॉर्टन को करा रहा हूँ, ठीक है, चलो, बरते ही नेक्स्ट केर, और यह आपका अगला कुस्टर आपके स्क्रीम पर जो की एक नंबर के लिए, पूछे आपको एक्जामपल लेकर बताता है, हमें पता है कि सर एक जो है, एक जो क्या है, विसम संख्या क्योंकि जो एक है, वो दो से पुर्णता विभाजित नहीं होती है, ठीक है, क्या बुला था, एक विसम संख्या और एक संख्या, चलो, मैं इस विसम संख्या में मैंने एक सं मिल चुका क्या मिल चुका तीन मिल चुका और आप लोगों को अच्छे से पता बच्चो को जो तीन है वो सम संख्या नहीं है यह दो से पुर्णता विभाजित नहीं है तीन क्या है विसम संख्या और यहां पर क्या बुल था कि एक विसम और एक सम संख्या का योग सब्यों स कि आध्यात्ति के लिए इंख़ामपल में फेल हो गया बाकी लेमी कि जलती है क्या अविशं संख्याओं का योग सदैविसम् Sankhya होता है समय कंयोग सदैविसम् Sankhya होता है चलो अब इसको भी हमिग्जांपल ले कर समझते हैं अप्वाचा लिघा है दो विसम संख्या er deci तों चलो मैंने यहां पर लिया एक एक मैं सब्सक्राइब का अगले वाले संख्या या चलो मैंने लिया तिन दोनों को जोड़ दिया दोनों को जोड़ दे बच्चो तो मुझे मिल चुका है चार- और चार विसम है, किसम है? आपको अच्छे से पता है कि चार जो है, वह दो से पुर्नत है भी भाजित है, तो चार जो क्या है? वो समसंख्या है. तो कथन में क्या बना था, दो विसम म्-संख्या का योग सादा विसम संख्या होता है जेकि यहां पर हमने एक और तिन को लिया दो विसम संख्या को लिया जोड़ा तो हमें तो मिल गया सर समसंख्या हमें क्या मिल गया समसंख्या मिल गया तो दिया गया कंथान पूर्णत असत्या है पूर्णत क्या असत्या है यह एक ही एक्जामपल में फ बढ़ते हैं नेक्ष्ट कोश्चन के और और यह रहा आपका अगला कोश्चन आपकी स्क्रीम पर देख लो आजा बिल्कुल आजा अब देखो क्या पुछ लेगा है रिखते इस थालों की पूर्टे कीजिए कुछ दें उड़ा देंगे इसको कुछ भी दम निया कुछ भी द और लेकर दिखते हैं एक इक संख्या में मने लेकर देखा एक क्या विसंग्वेत और इस में पर क्या जोर दिया बच्चो दो को जोर दिया दो क्या है सम संख्या है तो यहां पर सब मुझे रिजल्टर मीला है पांच पांच क्या है विसम संख्या बिल्कुल विसम संख्या है चलो एक आथ एक्जामपर और लेकर देखता हूं देखो मैं लिया साथ, क्या लिया, साथ में मैं एक संख्या जोड़ा चलो, मैंने जोड़ दिया दो को, दो को जोड़ दिया, तो साथ और दो, दोलों को जोड़ेंगे, तो सर मुझे मिल चुका, नौ, देखें, मैंने तीन एक्जामपल लिया, बच्चो, तीनों में मुझे, तीनों और एक समसंख्या का जोड हमेसा विषम संख्या होती है, क्या होती बच्चों? विशम संख्या होती है, विशम भरो यहां पर और आगे बढ़ो, पुछा गया था दो हजार बाइस से डिवी में, इस स्टार भी पुछी जाने के चांसे बनते हैं, तो बिल्कुल इसको अच्छे से कहले हैं, चलो, अब यह रहा आपका अगला कुश्यन आपके स्क्रीम पर चलो, इसका जबाब मुझे दो, जल्दी दो, पटाफर दो, आजा, आजा, चलो, देखो क्या बला गया है, दो विशम संख्याओं का जोड हमेशा संख्या होती है, खाली स्थान संख्या होती है, दो विशम संख्याओं का जोड हमेशा खाली स्थान संख्या होती है, देख चलो कुछ और एक्जामपल लेकर देखते हैं, चलो मैंने पांच लिया विसम संख्या, मुझे पता कि साथ लिया एक और विसम संख्या, दोनों को मैं जोड़ने जारो सर, तो मुझे मिल चुक है बारा, बारा क्या है सम संख्या, चलो एक आथ एक्जामपल और लेकर देख ल आगर एक और एक यह सर हो चुका चौश जा बेदे, चौवेस बेड चुका यह भी क्या, यह भी समख्झा ही है, तो दिखो मैंने तीन इंख्जांपल को चेक हैं, और मुझे सरन यहां से पना चर रहा है, कि अगर मैं दो विसम्संख्याओं को जोड रहा हूँ, तो हमेसा मुझे एक संख्या मिल रहा है लिए और बहुत सारे लेकर देख सकते हो हमेसा हमेसा जोड़गे तो हमेसा आपको समसंख्या ही मिलने बाल ये बढ़ते हैं और ये रहाए आपके अगलाकोशन आपके श्क्रीम पर आचुक है आजा है आज आजो बिल्कुल, चलो, क्या बुला है यहां पर देखते हैं, आजो, किसी त्रिभूज का खालिक स्थान कोड दुरस्त अंता कोडों के योगफल के बराबार होता है, अब यहां पर हमें त्रिभूज बनाने की जरब पढ़ने वाले, बिल्कुल आपको लोगों को नहीं बनाना है, बस आपको इस कोच्टन को इबर पढ़कर चले जाना, आजाओ, बिल्कुल आपको, देखो, चलो, मैंने यहां पर एक बनाना है बच्छो, त्रिभूज, क्या बना है, त्रिभूज बना है, फिर क्या कुछ लगिए है कि कि किसी त्रिभूज का खालिस स्थान को दुरस्त अन्ता कोड़ों के योगफल के बराबर होता है, ठीक बच्छो, अन्ता कोड बना गया है, तो हमें पता है कि सर त्रिभूज में तीन अन्ता कोड़ बनते है, चलो, मैं माल लेता हूं कि यह वाला कोड़ दुरस्त अन्ता कोड़ों का योग, यानि कि यह वाला फ्रवाजयों का यूंग होता है वो जिस कोन के बारबर होता है तो आपने कछ्छा 9 वि में आपने सर लेखा वहंग कोन में पढ़कर आया हुआ बाहीजकोन क्या पर या प्र 200F पढ़कर आयो है जहां पर क्या होता है बाहीजकोन कैसे बनता है कि कि सी MS के कि स्ल Ear 주세요 उक भूजा के बाराबर आता है डिको चलो यहmaya थिर्भूज ए बी सी है क्या उत्रफूज सी अब मैं बंडूज फोघाइस अब बहुंद Government का किया आगे कि उप्राया तो यहां पर एक कोड़ बनने वाला है यहां दोनों कोडों के योग के बराबर होता है इन दोनों कोडों के योग के बराबर होता है तो किसी तिर्भुज का बाहिया कोड दुरस्त अंता कोडों के योगफल के बराबर आता है बिल्कुल क्या चिपकाओगे यहां पर बाहिया कोड चिपकाने वालों बिल्कुल इस तरह से आपको यह चेक करना पड़ेगा, बिल्गुस्तर हमने हैं पर इसको समझ लिया, चलो, बढ़ते हैं नेक्ष्ट कोश्टन के और और यह रहा आगला कोश्टन आपके स्क्रीम पर आचुका है, चलो, इसका जवाब दो फटाफट, आजाओ, चलो सर, इसको सल करते हैं, आजाओ देखो, क्या बोला गया है, कि किसी भी तिरिभुज की दो भुजाओं का योगफल, तिसरी भुजा से खाली सिथान होता है, याद कि जब बच्चो मुझे आद निया रहे, कि मैंने इसको कौन से अध्धा में पढ़ाता है, एक बार मैं इसके बारे में और बता चुका हू कि तिरिभुज तभी बनता है, तिरिभुज तभी बनता है, जब दो छोटी भुजाओं का योग, बड़ी भुजा से बड़ी हो, मैंने क्या का बच्चो, कि तिरिभुज तभी बनता है, जब दो छोटी भुजाओं का योग, बड़ी भुजा से बड़ी हो, जैसके, मैंने क्या किया आप पहले दो छोटी भुजाओं को ले लो और दोनों को जोड़ दो तो यहां पर छोटी भुजाओं कौन कौन सी है तीन और चार है हमें सर दिख रहा कि पास तो बड़ी भुजा है तो मैंने क्या किया तीन और चार को जोड़ दिया तो सर हमें मिल चुका है साथ, ठिक है, साथ मिला, अब यहाँ पर यह देखना है, कि दोनों छोटी भूजाओं का जो योग हमें मिला है, वो तिसरी बड़ी भूजांसे छोटी है, कि बड़ी है, अगर बड़ी हुई, तब ही आपका त्रिभूज बनेगा, साथ मिला है, जो कि 5 से बड़ा है हमेशा, साथ जो है वो 5 से बड़ा, इसलिए यहां पर तिरिभूज बनेगा, बिलकुल बच्चो, तिरिभूज बनने वाला है, ठीक है, चलो, अब मैं आप लोगों से यहां पर भुचता हूँ, मैंने यहां पर लिया, 7 लिया, और यहां पर चलो, मैंने तिरिभूज बनेगा कि नहीं, तो चेक करने का तरीका का बच्चो, आप दो छोटी फूजाओं को ले लो, चलो, मैंने इन दोनों छोटी फूजाओं को ले लिया, 6 और 7 को जोड़ दिया, सर्भूज है मिल चुका, 13 मिल चुका, बिलकुल, अब यहां पर 13 मिल है, और यहा तिरिभूज के दो फूजाओं का योगफल, तिसरी भूजा से, अधिक या फिर बड़ी, अधिक लिख सकते हो, या फिर आप बड़ी भी लिख सकते हो, यहां पर चलो, मैंने लिख दिया, अधिक, अधिक लिख दिया, अधिक होता है, बिलकुल, या फिर आप बड़ी भी लिख सकते हो तब भी आपका एंसर सही होने वाला है हमने इसको सर अच्छे से समझ लिए चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चन की और और यह आपका अगला कोश्चन आपके इसके निपर आ चुका है आजा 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 बिल्कुल कुछ भी दो में इसमें भी लिखना यह चीन आपको लिखने बास आपको एक में नमर मिलने रहे हैं पूछा गड़ा भी आपूचा गड़ा है 2777 पूछा गे ता इतना चोड़ा कोश्चन बचल अब चलो चलो चलते हैं अब यह रहाब कोश्चन आपके इसक्रीम पर आचुका है समसंख्याओं का वर सदा खाली स्थान संख्या होती है तो हम चार-पांच एक्जामपल लेकर देख रहते हैं आज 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 देख लो ठीक है वर्जद को चेक करने का तरीका कुछ और होता है लेकिन आपके पास उतना टाम नहीं हो तो आप तिन चार कोश्टन यहां पर एक्जामपल लेकर ठीक है चलो समसंख्याओं का वर्गा सदा खाली स्थान संख्या प्राप्त होती है चलो मैंने यहां पर लिया दो क्या लिए बच्छो दो लिया अब इसका वर्गा करने के लिए बुला है चलो हम इसका वर्गा कर देते हैं तो सर हमें मिल चुका चार क्या मिला चार मिला च सरु इसका वर्ग कर देते हैं दस किया मैं साभिलकूल को इस हाल fir अगार कर देते हैं यूंघा यह ने है सौ्छंप्राइब क्या है यह ल्यार मेरिस सामचाओ एके फेस विर्टार दो सौंधिथ पर लिढ़ां को वो समसंख्या लिया और उन दोनों का वर्ग किया तब भी मुझे क्या रिजल्टा मिल रहा है समसंख्या ही मिल रहा है चलो एक ग्जामपल और लेकर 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 है चलो मैं यहां पर अब ले लिया क्या ले लिया मैं चलो मैंने लिया है चलो संख्या लिया मैंने 20 20 क्य है समसंख्या है तो बच्चे हम तीन एक्जाम्पल से यहां पर लिए सकते हैं कि समसंख्याओं का जो वर्ग होता है वो सदय क्या है समसंख्या ही प्राप्त होती है में समसंख्या ही देती है बिल्कुल यहां पर आप समसंख्या लिखो और आगे बढ़ जा पुछा गया है को वास्ताविक शंख्या ayam in a mayor like 6 संध्या ंपने पढ़कर आया गया तो वास्ताविक संख्या के सभीनिशन क्या थिए कि परीमे और रएपरीमे संख्यान के संग्रा को परीमे संख्या क्या दम है क्या दम है बच्चों लखे लए आजाओ अब यह रहाप का अगला कुछ्छन आपके स्क्रीम पर आचुका है विसम संख्या का वर्ग सदय खाली स्थान संख्या होती है चलो तिन चारे एजामपल लेकर देख लेते हैं बिल्कुल आजाओ विसम संख्या मैं कि अधार के साथ ही गुड़ा कितने बार सर गुड़ा करेंगे तो जितना बार अधार में दिया तो तीन का गुड़ाappelle करें तो आपका काम तमाम करीं खार कि सर हमें 3 का तीन से ही दो बार करना है गुड़ा बह। पर दिक रहाए डो क ratios क्या नंगया नो कि भी समी की संव है एक सब्सक्सार कुछ आर लेकर आता हूं चलो चलो मैंने यहां पर एक और विशंग एक रिए अन्हां नौ का वर्ग मुझे बता थो बच्छों कि क्या राता बिल्कुछ था अठाना बोलोगे को इस अठाना थारा आठाना को थाठाना का से आलागा नौ का नौ से गुढ़ा कर दो पहुत si सब्सक्राइब करेंगे तो तेरा के साथ ही गुड़ा करेंगे तो आपको मिलता है 179 बिल्कुल 179 भी क्या विसम संख्या है तो जब भी हम विसम संख्या ही प्राप्त होती है सचब शाथ है पूछा ग्राप्त है 2019 सेडेसी में चलो कुछ विद हम नीज travel months up अब यह रहा आपका अगला कुछतं आपके संख्याब ने चार डोलों को जोड़ को जोड़ तो पूझे डिला देखो तो बूलों को जोड़ा तो डिला सोला क्या मिला सोला मिला अब मुझे बता तो बच्चो शोला जो है वुस्तम है कि मीसा में बिलकुछ आपका जवाब पर आचे कि सोला जो है वो समसंख्या बिल्कूर बच्छो, बिल्कूर आहां तक कि कहाने समझ में आ चुकी है । शलो लगत कर देखते बने छलो इस येैं सोष कुंद आ छाँ कमें देखते हैं । विठ को प्सक्राम लेtest का अल tribal के लेका लिए दो लगोड़ों आपको जोड़ते हो कि सम्संख्या ब्लोस को सदेव समसंख्या होता है बिल्कुल आपका ये जवाब का ये चाहिए और ये पुछागा था 2020 में पुछागा था बिल्कुल आपने इसको उड़ा कर फेग दिया चलो बढ़ते हैं नेक्स कोश्टन के और यह रहा आपका अगला कुश्टन या खतम हो गया तो टाइप साप कोश्टन के बारे अगर बात करें बच्चों तो मैंने आपको 14 टाइप के कोश्टन करा दिये बिल्कुल मैं यह नहीं कहूंगा कि यही कुश्टन आपके एक्जाम बिल्कुल आपने फियर कॉपिमिस को नोट डाउन करना है और बार बार प्रक्टिस करते हैं अगर वीडियो अच्छे लगता होगा तो बिल्कुल बच्चों लाइक करना है कमेंट करना है और दोस्तों तक सेयर करना है मैं मिलूंगा अपने इन पार्ट नमबर टू पर